नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है अभिषेक पटेल और आप लोगों ने कल री एजुकेशन के टेलीग्राम चैनल पर एक टेस्ट दिया था और आज हम लोग उसी का वीडियो सोल्यूशन देखेंगे। ठीक है, कहने के लिए ये जो वीडियो सोल्यूशन ये केवल 25 प्रश्नों का है, लेकिन जब आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आपका लगभग 100 प्रश्न के आसपास आपका तैयार हो जाएगा। ठीक है, ऐसा क्यों होगा? क्योंकि इस इस जो ये जो प्रश्न है इसको मैंने खुद डिजाइन किया है और हर एक क्वेश्चन कम से कम चार क्वेश्चन को अपने आप को समाहित की हुई है। ठीक है, तो आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और डेफिनेटली आपको बहुत पसंद आएगा और आप अपने दोस्तों में भी शेयर करेंगे, ऐसे ऐसा हम आपसे उम्मीद रखते हैं। ठीक है, तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं, बातें बाद में करेंगे। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। ठीक है, देश के लगभग दस दशमलव छः प्रतिशत क्षेत्र पर पर्वत है। ठीक है, ये ऑप्शन आपका एकदम से सही। पर्वत का जो क्षेत्रफल है पूरे देश के क्षेत्रफल का वो दस दशमलव छः प्रतिशत है। अट्ठारह दशमलव पाँच प्रतिशत क्षेत्रफल पर क्या है? पहाड़ियां हैं, ये भी आपका सही है। सत्रह दशमलव सात प्रतिशत क्षेत्रफल पठार है, ये ऑप्शन आपका गलत है। ठीक है, पठार जो है पूरे क्षेत्रफल का सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत भाग पर है। ठीक है, तो पठार जो है सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत भाग पे है, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। और देश के लगभग तिरालीस दशमलव दो प्रतिशत क्षेत्रफल क्या है? मैदान है। ठीक है, इस प्रकार आपने चार प्रश्नों को देखा। ठीक है, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपका पूरा हिमालय पर्वत से जितने भी प्रश्न बनते हैं सब आपके कवर हो जाएंगे। ठीक है, स्तर शैलक्रम, विवर्तनिक इतिहास तथा उच्चावच के स्वरूपों के आधार पर भारत को चार प्रमुख भौतिक प्रदेशों में विभक्त किया गया। निम्न में से कौन सा प्रदेश उनमें से नहीं है? ठीक है, अगर इनमें से हम देखें तो पहला प्रदेश उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, मतलब हिमालय पर्वत वाले क्षेत्र की बात कर रहा है, तो ये तो एक भाग में बांटा गया। ठीक है, हिमालय पर्वत अलग भाग में रखा गया। प्रायद्वीपीय पठार, ठीक है, प्रायद्वीपीय पूरे पठार को जो कि मध्य प्रदेश से शुरू हो जाता है लगभग और तमिलनाडु तक जाता है, इसको भी एक भाग में बांटा गया, दूसरा भाग हो गया। उत्तर भारत का विशाल मैदान, जब उत्तर भारत की विशाल मैदान की बात की जाती है इसमें थार का मरुस्थल पहले जोड़ दिया जाता है। ठीक है, थार का मरुस्थल, गंगा यमुना का जो मैदानी क्षेत्र है, उधर ब्रह्मपुत्र का जो मैदानी क्षेत्र है, ये सब मिलाकर उत्तर भारत का विशाल मैदान बनाते हैं, तो ये भी एक तीसरा भाग हो गया। ठीक, अब जब थार का मरुस्थल इसमें जुड़ गया है तो इसकी कोई गिनती नहीं होगी, तो ये ऑप्शन आपका कट जाएगा। और तटवर्तीय मैदान, मतलब यदि हम भारत के नक्शे को देखें तो कुछ इस तरीके का है, और इधर क्या है, इधर तटवर्तीय मैदान है, किनारे किनारे हल्का सा क्या है, ये पश्चिमी घाट, ये पूर्वी घाट, इधर जो थोड़ा सा नदियों द्वारा जो मिट्टियाँ लाई गई उसके द्वारा तटवर्तीय मैदान बन गया है। तो ये भाग, और बाकी जो अंडमान निकोबार है और लक्षद्वीप, ये मिला के एक भाग। कुल मिला के भारत को प्रमुख रूप से चार भागों में विभाजित किया गया है। जो उपभागों की बात करते हैं, जो हम लोग उपभागों की बात करते हैं तो ये छह भागों में हो जाता है। यहाँ से जो द्वीपीय भाग है इसको अलग कर लिया जाता है, इसको एक छठा भाग बना दिया जाता है। तो उत्तर भारत का पर्वतीय भाग हो जाएगा, प्रायद्वीपीय पठार हो जाएगा। उत्तर भारत का विशाल मैदान में मतलब ये पूरा गंगा यमुना से लेकर आपका ब्रह्मपुत्र तक का हो जाएगा। थार का मरुस्थल अलग एक चौथा भाग हो जाएगा, तटवर्तीय मैदान पांचवा और छठवां भाग आपका द्वीपीय भाग हो जाएगा। तो ये उपभौतिक क्षेत्र में विभाजित किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हिमालय पर्वतमाला जो कि एक नवीन मोड़दार पर्वतमाला है, भारत के कितने लाख वर्ग किलोमीटर विस्तृत है? ठीक है, ये टोटल क्या है, पाँच लाख वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। अगर हिमालय को अगर हम एक चित्र के द्वारा देखें तो हिमालय हमारा जो है तलवार की आकृति का है, ठीक है, ऐसे है। इसका जो पूरब में चौड़ाई है ये 160 किलोमीटर के आसपास है। पश्चिम में जो है ये टोटल 400 किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। अगर हम इस पूरे हिमालय की लंबाई देखें, ये टोटल लंबाई 2500 किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। तो हमारा हिमालय जो है ये पे तलवार की आकृति का है, पहली बात। पूरब में ये सकरा है, पश्चिम में चौड़ा है। सकरा कितना 160 किलोमीटर और पश्चिम में 400 किलोमीटर तक चौड़ा है और पूरी पूरी लंबाई 2500 किलोमीटर है और ये 5 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है, ठीक है। ये हो गया हमारे हिमालय का मोटी मोटा आंकड़ा। अगला प्रश्न है कि ट्रांस हिमालय जो कि मूलतः यूरेशिया प्लेट का खंड है, ठीक है। ट्रांस हिमालय क्या है, यूरेशिया प्लेट का खंड है जिसका निर्माण हिमालय से पहले ही हो चुका था। ये हिमालय से पहले का पर्वत है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी नहीं आती? तो काराकोरम, ठीक है, काराकोरम, कैलाश, लद्दाख और जास्कर, ये चारों के चारों क्या हैं, ये ट्रांस हिमालय के भाग हैं। लेकिन जो पीर पंजाल है ये हमारे ट्रांस हिमालय का भाग ना होकर ये लघु हिमालय का भाग है, ठीक है। पीर पंजाल श्रेणी क्या है, ये लघु हिमालय का भाग है, ठीक है, ये लघु हिमालय की मुख्य श्रेणी है। अगला प्रश्न अगर हम देखें कि भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू या गाडविन ऑस्टिन 8611 मीटर ऊंची है, किस पर्वत श्रेणी पर है? ठीक है, देखिए भारत की अगर सबसे ऊंची चोटी की बात की जाती है तो ये केटू गाडविन ऑस्टिन है, ठीक है, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में अभी अवस्थित है। और पूरे विश्व की सबसे ऊंची चोटी बात करते हैं तो माउंट एवरेस्ट हो जाती है। भारत की सबसे ऊंची चोटी की बात करते हैं तो केटू के गाडविन ऑस्टिन हो जाती है। भारत में स्थित, मतलब जो हिमालय पर्वत पर भी हो, क्योंकि ये तो हिमालय पर है नहीं, ये ट्रांस हिमालय पर है। हिमालय पर्वत पर स्थित भारत की सबसे ऊंची चोटी की अगर पूछा जाता है तो आपका हो जाता है कौन सा, कंचनजंगा। तो तीन क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू गॉडविन ऑस्टिन, भारत की सबसे ऊंची चोटी जो हिमालय पर स्थित है तो हो जाएगा कंचनजंगा। तो हम केटू की बात करते हैं, ये किस श्रेणी पर है? काराकोरम श्रेणी पर ये अवस्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न अगर हम देखें तो अगला प्रश्न है कि सियाचिन, बियाफो, बाल्टोरा तथा हिस्पर, ठीक है, ये चारों ग्लेशियर किस पर्वत श्रेणी पर स्थित है? ये भी कहाँ पर स्थित हैं? ये भी काराकोरम श्रेणी पर ही स्थित हैं। ठीक है, सियाचिन, ठीक है, सियाचिन, बियाफो, बाल्टोरा, हिस्पर, ठीक, ये सब के सब कहाँ हैं? काराकोरम श्रेणी पर ही स्थित है। इन सब में सियाचिन सबसे बड़ा है। ठीक है, सबसे बड़ा कौन? सियाचिन। फिर उसके बाद नंबर आता है बियाफो का, उससे छोटा कौन? बाल्टोरा, उससे छोटा कौन है? हिस्पर। ठीक है, उससे छोटा कौन सा है? हिस्पर। लेकिन अगर पूरे हिमालय की बात करें तो सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है वो ससाइमी ग्लेशियर है। ठीक है, ससाइमी ग्लेशियर सबसे बड़ा ग्लेशियर है। ठीक है, अगली, अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी ढाल वाली चोटी का क्या नाम है? तो विश्व की सबसे बड़ी ढाल वाली चोटी कौन सी है आपकी? ये Rakaposhi Shikhar. ठीक है, विश्व की सबसे बड़ी ढाल वाली जो शिखर है वो आपका कौन सा है? Rakaposhi Shikhar. अगर विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, भारत की सबसे ऊंची चोटी गॉडविन ऑस्टिन, भारत की सबसे ऊंची चोटी जो कि हिमालय पर स्थित है वो कंचनजंगा, क्योंकि गॉडविन ऑस्टिन कहाँ है? ट्रांस हिमालय पर स्थित है। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। ठीक, आप लोगों से निवेदन है कि वीडियो पूरा देखिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। ठीक, सतलज, सिंधु व ब्रह्मपुत्र जैसी पूर्ववर्ती नदियों का जन्म किस हिमालय से हुआ है? ये सब के सब कहाँ इनका हुआ है? ये ट्रांस हिमालय से, क्योंकि ये सब के सब नदियाँ सतलज, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र ये हिमालय बनने से पहले से बह रही हैं। ठीक है, और इसीलिए इन्होंने क्या किया है, अपने रास्तों को मोड़ा नहीं है, इन्होंने पर्वत को ही काट दिया है और गार्ज बनाए। सिंधु नदी जम्मू कश्मीर में सिंधु गार्ज बनाती है। सिंधु नदी कौन सा गार्ज बनाती है? सिंधु गार्ज बनाती है। ये सिंधु नदी ये सिंधु गार्ज बना देती है। और सतलज नदी जो होता है ये हिमाचल प्रदेश में सिपकीला गार्ज बनाती है। ठीक है, ये सिपकीला गार्ज बनाती है। ब्रह्मपुत्र नदी जो होती है ये कोरबा गार्ज बनाती है, कोरबा, अरुणाचल प्रदेश में ये कोरबा गार्ज बनाती है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है कि ट्रांस हिमालय बृहद हिमालय से किस लाइन द्वारा अलग होता है? जो ट्रांस हिमालय है वो बृहद हिमालय से सचर जोन द्वारा अलग होता है। तो बात आती है कि बृहद हिमालय मध्य हिमालय से किस जोन द्वारा अलग होता है, तो ये मेन सेंट्रल थ्रस्ट के द्वारा बृहद हिमालय लघु हिमालय से अलग होता है। और लघु हिमालय जो है वो शिवालिक हिमालय से मेन सीमांतर दरार से अलग होता है। ठीक है, ये तीनों प्रश्न आप याद रखिएगा, आपके परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी भारत में है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी भारत में, तो नंगा पर्वत जो है ये भारत में है। ठीक है, इनमें से नंगा पर्वत कहाँ है आपका, भारत में है। ठीक है, ये भारत में है। और हिमालय का सबसे पश्चिमी पर्वत भी कौन सा है, नंगा पर्वत। ठीक है, हिमालय पर्वत का सबसे पश्चिमी पर्वत कौन सा, नंगा पर्वत। और पूर्वी पर्वत क्या है, नामचा बरवा। आप ये भी याद रखिए हिमालय का जो विस्तार है वो नामचा बरवा, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में जो नामचा बरवा है वहां से लेकर नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर यहीं तक इसका विस्तार, ये टोटल 2500 किलोमीटर जो फैला है ये नामचा बरवा से लेकर नंगा पर्वत तक फैला है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देखते हैं। बाकी के जो मकालू, धौलागिरी और अन्नपूर्णा है ये सब के सब कहाँ हैं, ये नेपाल में है। अगला प्रश्न देखें, लघु या मध्य हिमालय की औसत ऊंचाई 1800 से 3000 मीटर है। ठीक है, पहला क्वेश्चन ये हो गया कि लघु या मध्य हिमालय की जो ऊंचाई है, औसत ऊंचाई है, ये लगभग 1800 से 3000 मीटर के बीच में है। इसकी अधिकतम ऊंचाई कितने मीटर है, तो इसकी अधिकतम ऊंचाई जो हमारा है ये 4500 मीटर है। ये लघु हिमालय या मध्य हिमालय की बात हो रही है। तो बाकी ऑप्शन को भी देख लेते हैं क्योंकि बाकी ऑप्शन मैंने बेवजह नहीं रखे। पूरे हिमालय की बात करें, ट्रांस हिमालय और बाकी जो हमारा बृहद हिमालय, मध्य हिमालय, शिवालिक हिमालय, सबकी बात करें तो औसत ऊंचाई 6000 मीटर है। लेकिन जो हमारा हिमालय है, ठीक है, हिमालय है उसकी औसत ऊंचाई इकसठ सौ मीटर है। ठीक है, उसकी पूरी औसत ऊंचाई क्या है, इकसठ सौ मीटर है। और 900 से 1200 मीटर ये औसत ऊंचाई है हमारे शिवालिक हिमालय की, ये ऊंचाई है हमारे शिवालिक हिमालय की। ठीक है, ये शिवालिक हिमालय की। अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प पर्वत चोटियों की ऊंचाई के घटते हुए क्रम में सही व्यवस्थित है। यहाँ पूछा है कि पर्वत चोटियों का ऊंचाई में घटता हुआ क्रम, तो सबसे ऊंची चोटी हमारा माउंट एवरेस्ट है, ये तो सब में है, चलो ठीक है। उसके बाद कंचनजंगा की बात आती है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि इसमें गॉडविन ऑस्टिन दिया ही नहीं है। अगर गॉडविन ऑस्टिन या के टू होता तो इसका नंबर आता माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, उसके बाद नंदा देवी, फिर उसके बाद नामचा बरवा। हमने नामचा बरवा क्या हिमालय की सबसे पूर्वी पर्वत चोटी है, सबसे पश्चिमी क्या है आपका नंगा पर्वत है। ठीक है, नंदा नहीं नंगा। ठीक है, अगला प्रश्न हम देखते हैं, कि हिमालय पर्वतमाला का निर्माण निम्नलिखित में से किस पर, के परिणाम स्वरूप हुआ है? यह महाद्वीप महाद्वीप प्लेटों के अभिसरण द्वारा इसका निर्माण हुआ, ठीक है। एक महाद्वीपीय प्लेट दूसरे महाद्वीपीय प्लेट के नीचे घुस गई है, इसी से हमारा हिमालय पर्वत खड़ा हुआ, ठीक है। ये तो फैक्चुअल क्वेश्चन था। अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है। हिमालय का सर्वाधिक ऊंचा भाग विद्यमान है, सबसे ऊंचा भाग हिमालय का कहाँ विद्यमान है, ठीक है। देखिए एक वैज्ञानिक हुए सिडनी बुरार्ड, ठीक है। सिडनी बुरार्ड ने क्या किया, इन्होंने हिमालय को नदियों के आधार पर विभाजित कर दिया। उन्होंने कहा कि सिंधु नदी से लेकर, ठीक है, सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी तक ये पंजाब या कश्मीर हिमालय है। और कहा सतलज से लेकर काली तक कुमायूं हिमालय है, ठीक है, सतलज से काली तक कुमायूं हिमालय है। काली से तीस्ता तक इन्होंने बताया कि नेपाल हिमालय है, ठीक है। काली से तीस्ता तक नेपाल हिमालय है और तीस्ता से आगे बढ़ा और ब्रह्मपुत्र नदी तक इन्होंने बताया कि ये असम हिमालय है। तो विश्व हिमालय का सबसे ऊंचा भाग जो है वो नेपाल हिमालय में है, क्योंकि यहीं पर आप देखेंगे कंचनजंगा से लेके आपका एवरेस्ट पर्वत भी इसी हिमालय के अंतर्गत आते हैं, नेपाल हिमालय के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं दोस्तों, यदि आप पॉलिटी का एक अच्छा पैकेज ढूंढ रहे हैं कि कहीं पूरे यूट्यूब पे ऐसी पॉलिटी पढ़ाई गई हो जो प्री और मेंस दोनों परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए पढ़ाई गई हो, जिससे हमारा मेंस की परीक्षा भी आसानी से क्लियर हो जाए, तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं कि बीरेश सर ने वहाँ पर पूरी पॉलिटी विद पीडीएफ नोट्स आपको शुरू से अंत तक पढ़ाई है, वो भी प्री मेंस और इंटरव्यू तीनों परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए पढ़ाया गया है। आप उन सभी वीडियो को देखकर आप अपने पीसीएस, आरओ आरओ, यूपीएसआई की तैयारी एक अच्छे लेवल पर ले जा सकते हैं। तो आप चैनल से जुड़े और उन वीडियो को भी देख सकते हैं। हिमालय की निम्नलिखित में से कौन सी चोटी, कौन सी श्रेणी सर्वाधिक चौड़ी है? तो यहाँ पे लघु हिमालय क्या है, सबसे चौड़ा, ठीक है, सबसे चौड़ा है लघु हिमालय। अगला प्रश्न हम देखते हैं, ठीक है, धौलाधार तथा पीर पंजाल नामक पर्वत श्रेणियां अवस्थित हैं। तो धौलाधार और पीर पंजाल जो हैं ये हमारे लघु हिमालय पर स्थित हैं, ठीक है, ये हमारे कहाँ हैं, लघु हिमालय पर स्थित हैं। और जो पीर पंजाल है ये सबसे लंबी और सब प्रमुख श्रेणी है, लघु हिमालय की सबसे लंबी और प्रमुख श्रेणी क्या है, हमारा पीर पंजाल है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि श्रीनगर से लेह को जाने वाला मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है, ठीक है। ये दर्रों वाले क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि हमने यहाँ दर्रों के माध्यम से एक एक क्वेश्चन के माध्यम से हमने बहुत क्वेश्चन को टारगेट किया, ठीक है। अगर आप देखेंगे यहाँ जितने भी दर्रे दिए गए, जितने भी पास दिए गए हैं, ये सब के सब कहाँ है, पहली बात ये सब के सब जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है।
सब के सब कहाँ हैं? जम्मू कश्मीर। Karakoram darra जम्मू कश्मीर में, जोजिला दर्रा कहाँ है? जम्मू कश्मीर है। बुर्जिल, पीर पंजाल और बनिहाल, ये सब के सब दर्रे कहाँ हैं? जम्मू कश्मीर में। तो सबसे पहले आप इन दर्रों को याद कर लीजिए, सबके सब कहाँ हैं? जम्मू कश्मीर। अगर मिलान के लिए आता है तो आपका एक क्वेश्चन यहाँ से सही हो जाएगा। अब आते हैं हम अपने प्रश्न पर। प्रश्न पूछा है कि श्रीनगर से लेह जाने वाला दर्रा मार्ग किस दर्रे से जाता है? तो ये आपका हो गया जोजिला दर्रा से, ठीक है। श्रीनगर से, एक मिनट, श्रीनगर से आपका जो लेह जाता है मार्ग वो जोजिला दर्रा से होके जाता है। और Karakoram darra क्या है? ये पूरे हिमालय पे सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा है, ठीक है। और अगले प्रश्न हम देखते हैं, ठीक है, कि कौन सा दर्रा श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है, ठीक है। अभी हमने देखा जोजिला दर्रा जो था वो किसको किससे जोड़ता था? ये श्रीनगर को लेह से जोड़ दिया, जोजिला, दो जिला को जोड़ दिया, श्रीनगर और लेह। जो Burjil darra दर्रा है ये श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ देता है, ठीक है। Burjil darra क्या करता है? श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है, ठीक है। Banihal darra जो है ये इसमें क्या है? आपका जवाहर सुरंग स्थित है, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, और पीर पंजाल जो है तो लघु हिमालय में स्थित है, ठीक है, इसकी अभी बात नहीं करते हैं, ठीक है। वह कौन सा दर्रा है जिसमें होकर जम्मू कश्मीर से श्रीनगर जाने का मार्ग गुजरता है तथा जिसमें जवाहर सुरंग स्थित है? अगर आपका पूछे कि कौन सा ऐसा दर्रा है जिससे जम्मू से श्रीनगर जाते हैं तो आपका हो जाएगा Banihal darra. पूछता है कि जिसमें जवाहर सुरंग किसमें स्थित है, आपका हो जाएगा Banihal darra, ठीक है। आपका पूछे कि श्रीनगर से अगर हमें लेह जाना है तो क्या हो जाएगा? जोजिला दर्रा। अगर पूछता है श्रीनगर से आपको कहाँ जाना है, गिलगिट जाना है, तो आपका हो जाता है Burjil darra, ठीक है। Karakoram darra की अगर बात करें सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा है, ठीक है। अगला प्रश्न देखें, सतलज नदी किस दर्रे के सहारे भारत में प्रवेश करती है? सतलज नदी जो होता है वो Shipki la darra के सहारे क्या करती है? भारत में प्रवेश करती है। और यहीं पे क्या बनाती है? गार्ज बनाती है, जिसका नाम भी क्या है? शिपकिला गार्ज। सतलज नदी क्या है? ये पूर्ववर्ती नदी, मतलब हिमालय बहने जब बना उससे पहले से बह रही हैं। सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र तीनों नदियां हिमालय बनने से पहले से बह रही हैं, तीनों के तीनों गार्ज बनाती हैं। तो शिपकिला दर, सतलज नदी जो होता है Shipki la darra से भारत में प्रवेश करती है, यहाँ ये क्या करती है? शिपकिला गार्ज का भी निर्माण करती है। और दूसरी बात यह कि रोहतांग दर्रा बड़ा बड़ो लाचला दर्रा और लुंग लाचला दर्रा, ये सब के सब कहाँ पर स्थित हैं? ये सब के सब हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। ये भी आप याद रखिएगा, जब मिलान के क्वेश्चन आएंगे तो ये आपको बहुत मदद करेंगे, ठीक है। आप इसको कोई ना कोई ट्रिक बना के भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये ज़्यादातर भूलते भी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखें, मानसरोवर एवं कैलाश पर्वत जाने के लिए रास्ता किस दर्रे से होकर गुजरता है? तो यह जो रास्ता है ये नीति दर्रा से होकर गुजरता है। ये ऑप्शन, एक मिनट, ये जो क्वेश्चन है यहाँ थोड़ा गलत ऑप्शन टिक हो गया है। ये नीति दर्रा ना होकर ये Lipulekh darra से गुजरता है, क्योंकि नीति दर्रा उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद से बंद ही पड़ा है, ठीक है। लेकिन दूसरी बात यह कि ये माना, नीति, लिपुलेख और मुलिंग ये सबके सब कहाँ हैं? ये सबके सब उत्तराखंड में स्थित दर्रे हैं, ठीक है। ये बात भी आप याद रखिएगा, ये चारों के चारों दर्रे कहाँ पे स्थित हैं? ये उत्तराखंड में स्थित हैं। लेकिन मानसरोवर एवं कैलाश पर्वत जाने का जो रास्ता है ये आपका Lipulekh दर्रे से होता है। यहाँ ऑप्शन आपका गलत टिक हो गया था। अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्न में से किस दर्रे की अवस्थित सिक्किम में नहीं है? सिक्किम में कौन सा दर्रा नहीं है? तो पहला ऑप्शन देखते हैं कि नाथुला सिक्किम में है, ठीक है, व्यापार इसी से होता है। डोंकिया दर्रा सिक्किम में है, Jelep la darra भी सिक्किम में है, लेकिन बोमडिल्ला सिक्किम में ना होके ये कहाँ पर है आपका? अरुणाचल प्रदेश में आपका स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, ये सब आप याद रखिएगा, नाथुला, डोंकिया और जेलेपला कहाँ है? ये सिक्किम में अवस्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, त्वांग घाटी होकर तिब्बत जाने का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? तो यह भी हमने देखा था, बोमडिला दर्रा है, ये कहाँ पे स्थित था आपका? ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित था। इसी से होकर तवांग घाटी से होकर तिब्बत जाने का रास्ता भी है। बाकी यंगफा, दिफू और पांगसांड दर्रा ये सब के सब कहाँ पर हैं? ये सब के सब अरुणाचल प्रदेश में ही स्थित हैं, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। मैंने ऐसे नहीं कहा कि ये 25 क्वेश्चन आपके सब क्वेश्चन कवर करेंगे, आप देख रहे होंगे ये जो 25 क्वेश्चन हैं आपके धीरे धीरे पूरे हिमालय पर्वत को दर्रा सहित, पास सहित, नदियों सहित कवर कर दे रहे हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि यह निम्नलिखित होना चाहिए था कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा मणिपुर में स्थित है? मणिपुर में आपका Tuju darra है, क्योंकि मणिपुर में एक ही दर्रा है, वो कौन सा दर्रा है आपका? Tuju darra. दिफू दर्रा आपका कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। नीति और माना दर्रा कहाँ पे है आपका? उत्तराखंड में, ठीक है। नीति और माना दर्रा कहाँ आपका? उत्तराखंड में स्थित है। अगला प्रश्न और आखिरी प्रश्न हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा मुंबई को पुणे से सड़क व रेल मार्ग द्वारा जोड़ता है? तो मुंबई से को पुणे से जोड़ने वाला जो दर्रा है ये आपका भोर घाट दर्रा है। आपको मुंबई से पुणे जाना है तो आप एकदम भोर में ही निकल जाइए, भोर घाट दर्रा, ठीक है। अगर मुंबई को नासिक से जो जोड़ता है ये आपका थाल घाट दर्रा है। पाल घाट दर्रे की अगर बात करें, ये आपका नीलगिरी को अन्नामलाई, नीलगिरी पर्वत और अन्नामलाई के बीच में स्थित है, ठीक है। नीलगिरी पर्वत और अन्नामलाई के बीच में स्थित है ये पालघाट। और बुरहानपुर दर्रे की अगर हम बात करते हैं, अगर बुरहानपुर दर्रे की बात करते हैं तो ये कहाँ है? ये आपका मध्य प्रदेश में ये सतपुड़ा पर्वत, सतपुड़ा पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है। ये कहाँ है? आपका मध्य प्रदेश में है, सतपुड़ा पर्वत पर, ठीक है। और ये संकीर्ण मार्ग बनाता है, जो सतपुड़ा पहाड़ी है उसी में संकीर्ण मार्ग बनाता है बुरहानपुर दर्रा। और सेनकोट्टा की बात करते हैं अगर हम, तो ये तमिलनाडु को केरल से जोड़ता है, ठीक है। सेनकोट्टा क्या है? ये तमिलनाडु को किससे जोड़ देता है? केरला से। तो इस प्रकार आज जो कल आप लोगों ने टेस्ट दिया था 25 क्वेश्चन का, उसका विस्तृत व्याख्या हो गया। और मेरी कोशिश ये थी कि इन 25 क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपके पूरे हिमालय पर्वत को कवर कर दूं। जो कुछ छूटा होगा तो आगे भी टेस्ट आपका चलता रहेगा टेलीग्राम चैनल पर रेजुकेशन के, और वहाँ पे आप टेस्ट देते रहिए, उसका व्याख्या हम करते रहेंगे और धीरे धीरे सभी क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे। दोस्तों इसी के साथ फिर से एक बार निवेदन है कि यदि आपको ये पूरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम आपके लिए इसी प्रकार बराबर मेहनत करते रहेंगे। देखिए इस टेस्ट में बहुत से लोगों ने गलत क्वेश्चन किया था, मैंने जब इसमें पोल कराया तो उसमें पूछा कि क्या आप इसका वीडियो सोल्यूशन चाहते हैं, तो छियानवे प्रतिशत बच्चों ने बोला कि हाँ हम इसका वीडियो सोल्यूशन चाहते हैं। तो लो आपको वीडियो सोल्यूशन भी मिल गया। अब आप मेरी बात मानिए, इसको पूरा देखिए, एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार, जब तक आपका क्लियर ना हो, और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। एक इसी के साथ अब हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।